हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स अगर आप अपने एंड्राइड फ़ोन में Mjoc2 application के द्वारा कार्टून वीडियो क्लिप बनाते हैं तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, मेरे पास ऐसे कई कमेंट आए हैं कि Mjoc2 application में कार्टून्स में हम Slap का यूज़ कैसे कर सकते हैं, स्टिक का यूज़ कैसे कर सकते हैं, और भी कई ऐसी एक्स्ट्रा चीज़ें जो कि मैं आज आपके लिए इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपके लिए एक जोक दिखाने वाला हूं जिसमें मैंने Slap का यूज़ किया है, और फिर मैं सेकंड क्लिप भी दिखाऊंगा आपके लिए जिसमें मैंने स्टिक का भी यूज़ करके बताया है। तो दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आप Slap का, स्टिक का और भी कई एक्स्ट्रा चीज़ों का यूज़ करना सीख जाएंगे, और साथ में आप ऐसी कई और एक्स्ट्रा चीज़ों के बारे में सीखेंगे जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगी वीडियो क्लिप बनाने में। तो दोस्तों, मैंने ये जो वीडियो क्लिप बनाई है, सबसे पहले मैं आपके लिए वो दिखाता हूँ जिसमें मैंने Slap का यूज़ किया है।
हम्म? इतनी रात में मैसेज आखिर कौन करेगा? चले देखें तो। हाँ? ब्यूटीफुल। अरे ओ भाग्यवान, तुम्हारे मोबाइल में ब्यूटीफुल का मैसेज किसने किया हो बताएं तो। हैं? अब इस उम्र में भी मुझे ब्यूटीफुल का मैसेज कौन भेजेगा? दिखाओ तो। ये लो। हम्म, हम्म, हम्म। आपसे कितनी बार कहा है कि चश्मा पहन के पढ़ा करो। ये ब्यूटीफुल नहीं, बैटरी फुल लिखा है। और आप क्या देख के हंस रहे हैं? जाओ चिपका दो सभी को, नया है मार्केट में।
तो दोस्तों, वीडियो क्लिप अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं, और फुल Tutorial अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो दोस्तों, ये जो चाचा जी का एक्ट, एक्ट है वो मैं अब आपके लिए यहाँ पर पूरा शूट करके दिखा रहा हूँ, और इसके लिए मैं होम थीम का यूज़ कर रहा हूँ। तो हमने यहाँ पर दो कैरेक्टर हैं, इनको हम सेटिंग के द्वारा इनका पहले मेकअप कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम हेयर स्टाइल वगैरह ले लेते हैं कि आपके लिए जो भी कैरेक्टर लेना है उसके हिसाब से आप इनका मेकअप कर लीजिए। और फिर जो इनमें आपके लिए कुछ आ, बाकी फीचर जो है, जैसे कि चाइल्ड कैरेक्टर, यहाँ पर उनकी हाइट एडजस्ट कर लीजिए, वॉइस वगैरह चेंज करना है, अगर आप इसी टाइम पर ही अपनी रिकॉर्डिंग देना चाहते हैं अपनी वॉइस भी सिलेक्ट कर सकते हैं। और फिर है आपका लास्ट जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपको ध्यान में रखना होगा, जो कि है Animation का। यहाँ पर दोस्तों ध्यान देने वाली बात है, यहाँ पर आपके छः Animation हैं जिसमें आपके जैसे कि स्लैपिंग करने के लिए ये हाथ उठाते हैं, और उसके बाद सिर हिलाने का, और उसके बाद डांस वगैरह कराने के, यानी सब आप प्ले करके ज़रूर देख लीजिए। और आपने जो भी यहाँ पर मेकअप किया है, जब आप सेव करेंगे तो मात्र पाँच क्रेडिट ही कटेंगे, वरना आप एक एक करके सभी को सेव करेंगे तो आपके काफ़ी ज़्यादा क्रेडिट कटते चले जाएंगे, काफ़ी ज़्यादा कटते चले जाएंगे। इसलिए आप सभी को सेव सेट करने के बाद बाद में सेव करें, जिससे कि आपके सभी जितने भी आपने ऑप्शन लिए हैं वो मात्र पाँच क्रेडिट में ही सेव हो जाएंगे। और इसी तरह से हमने चाची जी का भी यहाँ पर एक्शन वगैरह ले लिया है और उनका मेकअप भी यहाँ पर कर दिया है। चाची जी का जो एक्शन है वो है उनकी Slap करने का, तो वो हमने ये जो छठवें नंबर का है वो हमने सेव कर दिया है। तो हमने सभी को प्ले करके और सेव कर दिया है। और अब हम चलते हैं शूटिंग पर। तो दोस्तों यहाँ पर आपको जो भी यूज करना है उसे सिलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर आपके सामने जो फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर आपके सारे एक्शन हैं। सेकंड में है आपके कैरेक्टर चूज़ करने का ऑप्शन और थर्ड में है आपके फेस एक्सप्रेशन का। अब यहाँ पर आपको ध्यान देने वाली बात है कि जैसे ही आप जहाँ से अपनी क्लिप स्टार्ट करती हैं सबसे पहले वहाँ पर आप अपनी क्लिप को जमा लीजिए। जैसे कि मैं चाची जी को इस कुर्सी पर बैठा देता हूँ और बैठाने के बाद फिर मैं चाचा जी को भी अपनी जगह बैठा देता हूँ और उसके बाद में फिर हम जब रिकॉर्डिंग स्टार्ट करेंगे वहाँ से हमारी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी और फिर हम वहाँ से अपनी क्लिप को अपनी कैरेक्टर अपनी स्टोरी के हिसाब से प्ले करते जाएंगे और कैरेक्टर को बोलते जाएंगे। आप चाहें तो यहाँ पर भी अपनी वॉइस दे सकते हैं, आप चाहें तो editing टाइम पर भी वॉइस दे सकते हैं। मैं editing टाइम पर वॉइस दूंगा जिससे कि मुझे दिक्कत ना हो बार बार वॉइस चेंज करने में, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम अब आपके हिसाब से जैसे भी आपकी स्टोरी है आप अपनी स्टोरी के हिसाब से अपने कैरेक्टर को जमा लीजिए। और अब मैं यहाँ से अपनी रिकॉर्डिंग स्टार्ट करता हूँ। तो यहाँ पर अब देखने वाली बात है दोस्तों, यहाँ पर आपके जितने भी फीचर्स हैं उसके लिए आप हमारी पिछली वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने सभी फीचर्स का यूज़ बताया है। तो ये जो चेयर से उतारने का ऑप्शन था, जैसे ही मैंने उसे प्रेस किया तो ये चाचा जी उतर गए हैं और उतरने के बाद ये मोबाइल के पास जा रहे हैं। अब यहाँ पर आपके लिए जो भी आपके यानी जो भी एक्स्ट्रा टाइम बीच में मिलता है, जैसे कि मोबाइल के पास अगर गए हैं तो काफ़ी देर में गए हैं, मगर ये टाइम जो बीच का है वो हम बाद में editing के ज़रिए कट कर देंगे, जिससे कि हमारे लिए आ, हमारी क्लिप बहुत ही फास्ट तरीके से चल सके। और अब इन्होंने मोबाइल उठा लिया है और फिर हम यहाँ से इनका फेस एक्सप्रेशन भी चेंज कर देते हैं। जैसे कि अब फेस एक्सप्रेशन चेंज करने के बाद फिर हम ले जाते हैं उनके लिए चाचा जी के पास और मोबाइल यहाँ उनके हाथ से छोड़ देते हैं, जो कि हाथ का ऑप्शन आया था उसके द्वारा। अब आती है डायलॉग की बारी, सेकंड नंबर पर सेकंड कैरेक्टर की चाची जी की। तो हमने यहाँ से कैरेक्टर सेकंड किया और यहाँ से उनका डायलॉग बोलने के बाद उनके फेस एक्सप्रेशन भी हमने चेंज कर दिए हैं, ठीक है। और अब यहाँ से जो चेयर से उतारने का ऑप्शन है उसको हमने सेलेक्ट किया और फिर मोबाइल के पास ले जाने के बाद उनका ये जो हैंड का ऑप्शन आ जाता है इसके द्वारा हमने ये मोबाइल उठा लिया है। अब यहाँ पर अब आपको ध्यान देना है कि Slap करवाने के लिए आपको कैरेक्टर को पहले जमाना होगा कि किसके द्वारा Slap करवाना है और किसके यहाँ पर मतलब किसको पढ़ना चाहिए। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले अपने ये कैरेक्टर को जमा लेता हूँ, जो कि मेरा अभी टाइम ऐसा है कि जो कि बीच में अननोन टाइम आ रहा है, जो कि मैं बाद में कट करके भी यहाँ पर इन्हें मतलब अपनी क्लिप को क्लियर बना सकता हूँ। तो यहाँ पर अब ये जो जूम का ऑप्शन है तो मैं फेस को सामने ले आऊँगा बिल्कुल, जिससे कि दोनों का फेस बिल्कुल एंग्री दिखे और स्लैब भी बिल्कुल क्लियर दिखे। तो यहाँ पर फेस मैं जूम के ऑप्शन के द्वारा सामने ले आया हूँ और ये जो एक्शन का ये जो ऑप्शन है, यहाँ पर आपके सामने जो भी एक्शन आते हैं वो आप स्क्रॉल लेफ़्ट राइट करके देख सकते हैं, आपके बाकी एक्शन भी दिख जाएंगे। तो ये लास्ट का ये जो ऑप्शन है, इसके द्वारा हमारा हम चाचा जी के हाथों के द्वारा स्लैप करवा रहे हैं, ठीक है। यानी चाचा जी को जब ये झापड़ लगाएंगी और उसके बाद फिर हम कैरेक्टर चेंज करते हैं, चाचा जी को ले आए हैं और अब हम चाचा जी का फेस भी जूम ऑप्शन के द्वारा, ये जो बाकी ऑप्शन है इनके द्वारा चाचा जी का फेस सामने ले आते हैं और जूम ऑप्शन के द्वारा बिल्कुल सामने लाने के बाद यहाँ पर अब हम ये जो एक्शन का ऑप्शन है जिसमें जैसे ही स्लैप पड़ेगा चाचा जी में तो वहाँ पर इनका सिर हिलेगा। तो ये सिर हिलाने वाला हमने एक्शन ले लिया है और इनका फेस एक्सप्रेशन अब यहाँ पर यहाँ पर चेंज कर देते हैं और अब धीरे धीरे से जूम आउट कर देते हैं, जिससे कि फेस दूर होते चले आए और दोनों का फेस क्लियर दिखे। और जो भी हमारा अननोन टाइम आता है, ज़्यादा टाइम आता है, वो हम editing के द्वारा बाद में भी काट सकते हैं, ठीक है। अब ये काटना कैसा है वो भी मैं आपके लिए kinemaster के द्वारा, kinemaster app के द्वारा वहाँ पर कट करके बताऊंगा, जिससे कि हमारी पूरी पूरी क्लिप क्लियर कैसे बनती है वो मैं अभी आपके लिए बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पर अब हमने चाचा जी को हाथ से मोबाइल उठाया और यहाँ पर अब लास्ट टाइम जो भी आपका एंड टाइम है वो यहाँ पर हम दे देते हैं, ठीक है। और अब हम यहाँ पर ये पूरी क्लिप बनने के बाद मैं डायरेक्ट इस क्लिप को ले जाऊंगा kinemaster app में और वहाँ से हम यूज करते हैं kinemaster app को, ठीक है। अब ये हमारी क्लिप पूरी हो गई है, ये सेव हो गई है और सेव होने के बाद आप इसे एक बार प्ले करके ज़रूर देखिए, क्योंकि कभी-कभी किसी मोबाइल में फुल सपोर्ट ना होने से ये क्लिप प्ले नहीं होती या फिर हो सकता है मात्र इमेज ही आ पाए। इसलिए ये देखिए हमारी पूरी क्लिप प्ले हो रही है और अब मैं ले चलता हूँ इस क्लिप को kinemaster app में। ये हम पहुँच चुके हैं अब kinemaster app में और इस क्लिप को मैंने कर लिया है सेलेक्ट, ठीक है। ये हमारी क्लिप और अब मैं आपके लिए यहाँ पर स्लैप करने का, एडजस्ट करने का तरीका बता रहा हूँ और बाकी आपकी जो भी बीच का टाइम अगर एक्स्ट्रा आता है वो आप अपने हिसाब से कट कर लीजिए। और ये जो आपको सीखना है बीच में कट करने का, वो आप हमारी पिछली वीडियो वीडियो को देखकर MJOC2 के ऊपर मैंने जो पिछली वीडियो बनाई थी उसके द्वारा आप देख सकते हैं कि किस तरह से बीच का पार्ट हटाना है या आप एक्स्ट्रा चीज़ों के बारे में भी सीख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं स्लैब का यूज़ बता रहा हूँ कि स्लैब को हमारे लिए बिल्कुल टाइम के हिसाब से फिक्स कैसे करना है। तो यहाँ पर हमने चाची जी का जो हाथ का, यानी जैसे उन चाचा जी में झापड़ लगाती हैं तो वहाँ पर हमने इनका टाइम बिल्कुल फिक्स करके कट कर दिया है कुछ टाइम। जैसे कि ये चाची जी मोबाइल कराती हैं, अब ये एंग्री होती हैं और अब ये झापड़ लगाती हैं। जैसे ही उनका हाथ ऊपर होता है, जैसे ही उनका हाथ ऊपर होता है, यहाँ से हम अब इस क्लिप को कट कर देते हैं और यहाँ से अब आएगा, जैसे ही हाथ ऊपर होने के बाद नेक्स्ट क्लिप अब आएगी, वो है चाचा जी का फेस की, ठीक है। यहाँ से हम चाचा जी का फेस ले लेते हैं और ये जैसे ही उनका सिर हिलता है वहाँ से हम इस क्लिप को स्टार्ट करेंगे और आगे का पार्ट कट कर देते हैं, जिससे कि दोनों क्लिप जब स्टार्ट होती हैं तो यहाँ पर ऐसा लगता है कि चाचा जी का हाथ जैसे ही नीचे गया, चाचा जी के सिर में लगा, यानी उनके फेस पर लगा और क्लैप सॉरी Slap हुई है। ठीक है, बिल्कुल इस तरह का एक्शन हमारे लिए यहाँ पर क्रिएट कर देना है। तो आपके लिए बिल्कुल यहाँ पर शो हो रहा है कि बिल्कुल स्लैपिंग हुई है। इस तरह से आपके लिए यहाँ पर क्लिप को जमा देना है या आप अपने हिसाब से भी जमा सकते हैं। सेकेंड क्लिप, एक क्लिप और बताऊंगा जिसमें आप स्लैपिंग दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, वो भी मैं अभी आपके लिए इस क्लिप के बाद बताने वाला हूँ। और अब आपके हिसाब से जो भी कट करना हो वो आप कट करके अपने टाइम को, यानी एक्स्ट्रा टाइम को आप कट करके हटा दीजिए और अपनी क्लिप को इस तरह से Slap करके क्लियर बना सकते हैं। ठीक है, और अब यहाँ पर मैं editing के टाइम पर ही अपनी वॉइस देता हूँ। आप चाहें तो रिकॉर्डिंग के टाइम पर यानी MJOC2 application में रिकॉर्डिंग के टाइम पे भी दे सकते हैं, मगर मैं यहाँ पर editing के टाइम पर देता हूँ जिससे कि मुझे बार बार दिक्कत नहीं आती। मगर मैं उस टाइम पर भी रिकॉर्डिंग के टाइम पर भी डायलॉग बोलता हूँ जिससे कि कार्टून सॉरी कैरेक्टर के फेस भी आ, मतलब एक्सप्रेशन वगैरह देते रहे। तो यहाँ पर मैंने अपनी ये फुल रिकॉर्डिंग दे दी है। रिकॉर्डिंग देने के बाद और आपकी जो भी फनी ये जो ग्रीन टून्स दिख रही हैं ये मैंने MJOC2 की फनी क्लिप है, सॉरी फनी ऑडियो क्लिप है। तो यहाँ पर मैंने इन्हें एडजस्ट कर दिया है कि कौन सी क्लिप मुझे कहाँ लगाना है। आप भी अपने हिसाब से जो भी क्लिप जहाँ भी लगाना चाहें, जो भी ऑडियो जहाँ लगाना चाहें, आप वो अपने हिसाब से लगा लीजिए और अपनी क्लिप को यहाँ से रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। जैसे कि ये वॉइस का ऑप्शन है, इसके द्वारा आप रिकॉर्ड करके यहाँ पर अपनी वॉइस वगैरह रिकॉर्ड करके आ, मतलब अपनी क्लिप को कंप्लीट कर लीजिए और अब सेव कर लीजिए अपनी क्लिप को। अब मैं यहाँ पर अब आपके लिए सेकंड क्लिप बता रहा हूँ, जहाँ से आप अपनी क्लिप को सेकंड तरीके से यानी दूसरे तरीके से स्लैपिंग करवा सकते हैं। जैसे कि आपके कार्टून कैरेक्टर जो भी हैं आमने सामने हैं या लेफ़्ट राइट हैं, आपको अपने हिसाब से जो भी कार्टून को स्लैपिंग करवाना है वो फेस आप सामने रखिए और जहाँ से भी आपको स्लैपिंग करवाना है वो आपका स्लैपिंग क्लियर दिखना चाहिए, जिससे कि दूसरा कार्टून के फेस पर जैसे ही आ, जैसे ही वो कट करेंगे हम, वो टाइम हम बीच में कट करके अलग करेंगे तो चाची जी के जैसे कि अब चाचा जी Slap करते हैं और फिर चाचा जी का सिर हिलता है तो वो टाइम बीच में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, वो हम editing के ज़रिए बाद में कट करके आउट कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह के आप जो भी एक्सप्रेशन देना चाहते हैं, जैसे कि सिर हिलाना या स्नो का, ये भी जवाब आप इस एक्शन के द्वारा दे सकते हैं। ठीक है, और अब मैं आपके लिए यहाँ पर स्टिक का भी यूज़ करके दिखा रहा हूँ। जैसे कि अब हम थर्ड क्लिप बता रहा हूँ जो कि मैं जिसमें मैं स्टिक का यूज़ करके बताऊंगा, जिस जो कि मैं एक स्कूल यानी सर और एक छात्र यानी स्टूडेंट और सर के बीच में एक छोटी सी क्लिप टाइप की आपके लिए शो कर रहा हूँ यहाँ पर।
तो यहाँ पर मैंने इनके मेकअप चेंज कर दिया है, जो कि स्टूडेंट और सर के बीच में एक छोटी सी क्लिप यानी स्टिक का यूज़ बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ये जो अपने हिसाब से जो भी एडजस्ट करना है, जिस कैरेक्टर को जहाँ पर आपको खड़ा करना है, आप अपने हिसाब से खड़ा कर सकते हैं। और अगर आपका स्कूल का सॉरी स्कूल का कोई स्टोरी है जो कि मास्टर और छात्र के बीच में कोई भी अगर आपका स्टोरी है तो वो यहाँ पर आप छड़ी के द्वारा यूज़ यूज़ करके अपनी क्लिप को बना सकते हैं। तो ये हमारे हैं स्टूडेंट, तो स्टूडेंट को हम यहाँ पर ले आए हैं और अब आप देख सकते हैं कि मास्टर जी के हाथ से मैंने छड़ी उठा ली है, ठीक है। और अब यहाँ पर मास्टर जी को मैंने सेलेक्ट किया, सॉरी अब ये है तो यहाँ पर हम कैरेक्टर चेंज कर देते हैं। और अब हम ये देखिए इन्होंने अब ये इस तरह से छड़ी का यूज़ किया है। तो ये टाइम और जो स्टूडेंट है उसका भी सिर हिलता है या उसकी बॉडी हिलती है, तो उतने बीच का टाइम हम कट करके आउट कर देंगे, जिससे कि मास्टर और स्टूडेंट के बीच में जो एक्टिविटी हुई है वो आपके लिए क्लियर दिखे। तो आप इस तरह से स्टिक का भी यूज कर सकते हैं। और तीसरा ऑप्शन और है जिसमें आप स्टिक का यूज कर सकते हैं, वो है दोस्तों अगर आप kinemaster के द्वारा एडिट करते हैं तो एडिट के ज़रिए आप स्लैपिंग के टाइम पर भी आप editing के ज़रिए वहाँ पर कोई भी स्टिक वगैरह पकड़ा कर उनके द्वारा स्टिक का यूज़ कर सकते हैं। तो आप editing के टाइम पर भी उसका यूज़ करके देख सकते हैं। अगर आपके लिए स्टिक का यूज़ ज़्यादा प्रॉब्लम अगर देती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, तो मैं स्टिक का कुछ अलग ही एक फुल Tutorial भी बना बना सकता हूं आपके लिए, तो आप उसको भी देख सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से आप कोई गिफ्ट वगैरह का भी आप यूज़ करना चाहते हैं तो आप मैंने अभी जो क्लिप बताई उसको भी यूज़ करके देख सकते हैं। आपकी दूसरी जितनी भी दोस्तों आपकी इस MJOC2 application में जितनी भी थीम है, हर थीम में आपके लिए कुछ एक्स्ट्रा मिलेगा। जैसे कि आपके लिए गिफ्ट वगैरह देखना था तो मैंने वो क्लिप यानी वो थीम बताई है, ठीक है, जिसमें क्रिसमस का जो त्यौहार होता है उसमें गिफ्ट वगैरह देने देने का एक तरीका एक्शन बताया है। और फिर है आपका ये जो फार्मिंग का, यानी आपके लिए कोई भी गाड़ी वगैरह चलाना है या फिर आपके लिए ट्रैक्टर वगैरह चलाना है, तो इसमें आप देख सकते हैं कि फार्मिंग का जो थीम है आप उसे सेलेक्ट करके ये देखिए, ये जो गाड़ी को सेलेक्ट करने का, उसमें बैठने करने का, उसको चलाने का सब कुछ आपके लिए मिल जाएगा। यानी हर थीम में आपके लिए कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा ज़रूर मिलेगा, आप उसे यूज़ करके ज़रूर देखिए। ये देखिए ये ट्रैक्टर चल रहा है। इसी तरह से आपकी सिटी का एक और थीम है, उसमें आप गाड़ी वगैरह भी चला सकते हैं, यानी कोई भी गाड़ी वगैरह का यूज़ कर सकते हैं और उन्हें चलाकर अपनी वीडियो को कुछ सिटी के बीच में भी अपनी कोई स्टोरी तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपके लिए ये सब समझ आ गया होगा कि स्टिक का स्टिक का और स्लैब का किस तरह से यूज़ करना है। ये देखिए हवेली का, सिटी का, जो भी आपके लिए थीम लगे ठीक वो आप यूज़ करके देख सकते हैं और हर थीम में आपके लिए कुछ एक्स्ट्रा जरूर मिलेगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपके लिए ये सब समझ आ गया होगा। अगर आपका कोई सवाल हो, कोई कमेंट हो तो प्लीज़ हमें कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिए।
धन्यवाद दोस्तों, thanks for watching.